हेलो, आप सभी कैसे हैं? अभी इस video में हम पाँच हज़ार आठ सौ इकतालीस में बासठ का divide kaise kare, या इसको हम ऐसे भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं। बासठ का divide हम कब कर पाएंगे? जब दिए गए संख्या इससे बड़ा हो। बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयत्न करेंगे, यानी video बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस video को पूरा ध्यान से देखें। तो यदि दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना करो, क्या ये बासठ से बड़ा है? नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल कर लो। अब बड़ा है, यस। अब हम इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बड़ा ना है। तो हमने बासठ को गुणा किया, लगाओ दिमाग, आपने लगाया दिमाग, इसको नौ से गुणा करते हैं, अट्ठारह एक के चला गया, नौ सौ चौपन और एक पचपन, भाग गया नौ बार पाँच सौ अट्ठावन आ रहा है। फिर हमने इसको घटाना होता है, कितना आ रहा है? घटाने पर छः है और दो, फिर ऊपर से एक अंक को यहाँ हम नीचे ले आते हैं जो इसके पास पड़ा हुआ है, कितना? एक, एक को नीचे ले आए हैं, ठीक है। अब इसको हम गुणा करते हैं किससे? चार से, आठ, दो सौ अड़तालीस आ गया। फिर हमने इसको घटाया, कितना आ गया? तीन और एक। अब क्या करें आगे divide करने के लिए? तो आप में से एक बंदा आकर बोला कि सर बिल्कुल सिंपल है, एक छोटा सा काम कर दो, यहाँ कोई भी अंक नहीं है, तो ऐसी स्थिति में पॉइंट लेना होता है, इसके साथ जीरो लिख देते हैं। फिर क्या करें, मैं आपसे पूछूंगा, तो सर फिर वही जैसा आप पहले divide किया था अभी भी वैसे ही divide करना है। तो इसको जैसे हम दो से गुणा करते हैं, मल्टीप्लाइड बाई टू, कितना आ गया? वन ट्वेंटी फोर आ गया। फिर हमने सब्सट्रैक्ट किया, घटाया, कितना आ गया? सिक्स। पॉइंट लगा रखा है, जीरो आ जाएगा। क्या ये सिक्सटी टू से बड़ा है? देखिए पॉइंट की वजह से जीरो लिखने के बाद भी बड़ा नहीं आता है, तो फिर divide कितनी बार होता है? जीरो बार होता है। फिर हमने इसको घटा दिया, कितना आ गया? सिक्सटी, पॉइंट लिया हुआ तो इसके साथ जीरो आ जाएगा। फिर वही कितनी बार divide हो गया? नौ बार। फिर हमने इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो इस प्रकार से divide आपका आगे चलता रहता है। ये क्या है? भागफल है। इसके बराबर हम अपना क्या लिखते हैं? भागफल लिखते हैं। धन्यवाद।